Hello everyone, welcome to AS point PCS, myself Chandan Prasad. आज के इस सेशन में दिसंबर 2019 का झारखंड करंट अफेयर्स पर आधारित हम लोग वस्तुनिष्ठ प्रश्न को डिस्कस करेंगे, जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें और साथ ही इसे सारे ग्रुप में शेयर करें और लाइक करना न भूलें। हमारे स्टडी मटेरियल के रिगार्डिंग आपको इन्फॉर्म कर दें, जिसमें कि आपको कंप्लीट स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किए जाते हैं जेपीएससी और जेएसएससी परीक्षाओं के लिए, पीटी और पीटी प्लस मेंस के लिए। तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से भी आप डायरेक्ट ऑर्डर कर सकते हैं। आज का पहला प्रश्न आपके सामने है, जो कि आपका दिसंबर 2019 से संबंधित सारे प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं। झारखंड करंट अफेयर्स पर बेस्ड होगा। फर्स्ट है आपका, हाल ही में चौथा ट्यून ऑफ आर्ट कार्यक्रम कहां आयोजित किया गया था, जिसमें झारखंड के कलाकार प्रवीण कुमार को Asian water colour master award दिया गया था? नेपाल, श्रीलंका, भूटान, बांग्लादेश। तो इसका सही आंसर आपका डी होगा, बांग्लादेश में यह कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जहां पर आपका झारखंड के प्रवीण कर्माकर को बांग्लादेश में Asian water colour master award दिया गया था। इसके अलावा और अन्य कलाकारों को भी वहां पर इस प्रतियोगिता में हिस्सा लेने का मौका मिला था और उन्हें विभिन्न पुरस्कार भी दिए गए थे। दूसरा प्रश्न है आपका, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा जारी कई शहरों की शुद्ध पानी की सप्लाई सूची में झारखंड के किस जिले को चौथा स्थान मिला है? बोकारो, जमशेदपुर, रांची, धनबाद। तो इसका सही आंसर आपका सी होगा, रांची को यह स्थान मिला हुआ है, चौथा स्थान मिला हुआ है। केंद्र सरकार की ओर से 21 शहरों की सूची जारी की गई थी, जिसमें कि जो सूची में चौथा स्थान मिला है झारखंड से सिर्फ एक ही शहर शामिल किया गया है, वो रांची है, जिसे चौथा फोर्थ पोजीशन मिला हुआ है। नेक्स्ट है आपका थर्ड नंबर, उनचालीसवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में इस वर्ष किन राज्यों को विशेष राज्य के तौर पर शामिल किया गया है? झारखंड, बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल या फिर झारखंड, छत्तीसगढ़। तो इसका सही आंसर होगा आपका ए, झारखंड और बिहार को विशेष राज्य के तौर पर इसे शामिल किया गया है। इसमें आपका जो आयोजन हुआ था, ये व्यापार जो मेला लगा था दिल्ली के प्रगति मैदान में, दिल्ली में आयोजित किया गया था, दिल्ली के प्रगति मैदान में, जो इसका आयोजन 14 से 27 नवंबर तक हुआ था और ये उनचालीसवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला था। और इस वर्ष बिहार और झारखंड को विशेष राज्य का शामिल किया गया था। इसका उद्घाटन 14 नवंबर को सूक्ष्म, लघु और मंझले उद्योग मंत्री नितिन गडकरी ने किया था।
नेक्स्ट है आपका फोर्थ नंबर, झारखंड हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश किन्हें नियुक्त किया गया है? जस्टिस हरीश चंद्र मिश्रा को, बी है आपका जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन को, सी है आपका जस्टिस उदित नारायण प्रसाद को और लास्ट है आपका जस्टिस रत्नाकर बेगरा को। तो इसका सही आंसर आपका बी होगा, जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन को नियुक्त किया गया है, जो पटना हाईकोर्ट के तत्कालीन जज तथा मौजूदा पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के जज न्याय न्यायमूर्ति डॉक्टर रवि रंजन को झारखंड मुख्य हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है और वर्तमान में अभी भी वही है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका उसी कॉन्सेप्ट पर, हाल ही में नियुक्त झारखंड के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन मूल रूप से किस राज्य के निवासी है? अमृतसर पंजाब, पटना बिहार, लखनऊ उत्तर प्रदेश, पलामू झारखंड। तो इसका सही आंसर आपका पटना बिहार होगा। वो पटना बिहार के रहने वाले हैं और उन्होंने पीयू से भूगर्भ शास्त्र एमएससी करने के बाद पटना लॉ कॉलेज से कानून की डिग्री भी ली थी। 4 दिसंबर 1990 से वो वकालत की शुरुआत की थी। इससे पूर्व वो बिहार इंजीनियरिंग कॉलेज में पार्ट टाइम लेक्चरर भी थे। नेक्स्ट है आपका, हाल ही में भारत के किस तीरंदाज ने बैंकॉक में महाद्वीपीय क्वालिफिकेशन टूर्नामेंट में खिताब जीतकर ओलंपिक कोटा हासिल किया था? दीपिका कुमारी, डोला बनर्जी, दूती चंद्र या फिर कोमलिका बारी। तो इसका सही आंसर आपका दीपिका कुमारी है। जो ये आयोजन किया गया था वहां पर दीपिका कुमारी को पदक, स्वर्ण पदक मिला था, जिससे कि वो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर चुकी थी। नेक्स्ट है आपका सातवां नंबर, झारखंड विधानसभा चुनाव 2019 में किस पार्टी को सबसे ज्यादा सीटें मिली हैं? झारखंड मुक्ति मोर्चा, जेएमएम, बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस और फिर आपका है जेवीएम, झारखंड विकास मोर्चा। तो इसका सही आंसर जो होगा आपका ए होगा, झारखंड मुक्ति मोर्चा को सबसे ज्यादा पार्टी सॉरी सीटें मिली थी, जिसमें कि आपका कुल 30 सीट आपका जेएमएम को मिला था, कांग्रेस को 16, आरजेडी को एक और जो बीजेपी को मिला था 25 सीट मिला था, जो कि दूसरे नंबर पर थी। नेक्स्ट है आपका झारखंड विधानसभा चुनाव 2019 में कुल महिला उम्मीदवारों की संख्या कितनी थी? 123, 124, 125, 127। इसमें जो पूछा गया है कि जितने भी अप्लाई किए गए थे कैंडिडेट के द्वारा इक्यासी विधानसभा सीट पर, उस उन सारे उम्मीदवारों में महिला उम्मीदवार कितना थी, उसको आपको आंसर देना है। तो इसका सही आंसर होगा आपका डी, 127 महिला उम्मीदवार थी। कुल जो उम्मीदवार थे उस 1216, इक्यासी विधानसभा क्षेत्र सीट पर 1216 उम्मीदवार खड़े हुए थे, जिसमें कि कुल आपका 127 महिलाएं थी। आपको बता दें झारखंड का जो पांच चरण में चुनाव हुआ था 30 नवंबर से 20 दिसंबर तक।
नेक्स्ट है आपका नाइन्थ नंबर, झारखंड विधानसभा चुनाव 2019 में किस अकेले पार्टी को सबसे ज्यादा वोट प्रतिशत मिला था? झारखंड मुक्ति मोर्चा, झारखंड विकास मोर्चा, कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी। तो इसका राइट आंसर आपका यहाँ पर डी होगा, क्योंकि भले ही सीट कम मिला था जेएमएम के मुकाबले, 30 सीट इसे मिला था और पच्चीस, 25 सीट इन्हें मिला था, लेकिन वोट प्रतिशत जो सबसे ज्यादा वोटिंग हुआ था एक अकेले पार्टी को, भारतीय जनता पार्टी को हुआ था। लेकिन जब हम गठबंधन का बात करते हैं तो गठबंधन में जेएमएम, कांग्रेस और राजद मिलके 35.25, 35.25% वोट मिला था तीनों को गठबंधन वाली सरकार को। लेकिन यहाँ पर पूछा गया था कि सिंगल पार्टी को, अकेले पार्टी को, तो बीजेपी को सिर्फ अकेले इस चुनाव में 33.5% वोट मिले थे। दसवां प्रश्न है आपके सामने, झारखंड विधानसभा चुनाव 2019 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है आपका, झारखंड में कुल 81 विधानसभा सीटें हैं, इनमें 28 अनुसूचित जनजाति और 9 अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है। दूसरा है आपका, इस बार 130 महिलाओं समेत कुल 1216 उम्मीदवार मैदान में थे। और तीसरा है आपका, झारखंड में 30 नवंबर से 20 दिसंबर तक 5 चरण में चुनाव हुआ था। अभी जब हम डिस्कस कर रहे थे तो आपको हमने बताया था कि कुल महिला उम्मीदवार 127 थे, तो यहाँ पर दूसरा पॉइंट तो ऐसे ही गलत हो गया। पहला पॉइंट बिल्कुल सही है, 81 विधानसभा में 28 प्लस 9 में डिवाइड किया गया है और एस टी एस सी के लिए। और तीसरा जो है आपका 30 नवंबर से 20 नवंबर तक अभी हमने बताया, तो यहाँ पर 1 और 3 सही है, तो राइट आंसर आपका यहाँ पर सी होगा। यहाँ पर आपका देखिए आंसर भी दिया हुआ है, सारा चीज डिस्कस भी किया हुआ है। नेक्स्ट है आपका इलेवेंथ नंबर, झारखंड विधानसभा चुनाव 2019 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है आपका, झारखंड विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के टिकट पर सबसे कम उम्र की विधायक बनी थी अंबा प्रसाद। दूसरा है आपका, बीजेपी की सिर्फ 25 सीटों पर मिल, जीत मिली, जबकि जेएमएम के 30 विधायक जीते और महागठबंधन को कुल 47 सीटें मिली। और तीसरा है आपका, झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन ने रांची में झारखंड के 13वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। तो यहाँ पर 1, 2 और 3 तीनों पॉइंट आपका बिल्कुल सही है, तो राइट आंसर आपका यहाँ पर डी होगा। सॉरी सॉरी इसमें आपका ध्यान रखिएगा, ये थर्ड पॉइंट को अच्छे से देखिए, यहाँ पर 13वें मुख्यमंत्री लिखा हुआ है जबकि वो 11वें मुख्यमंत्री के तौर पर नियुक्त हुए थे, तो इसलिए तीसरा पॉइंट यहाँ पर रॉन्ग है, सिर्फ 1 और 2 पॉइंट सही है आपका। तो इस तरह के मिस्टेक आप देखिएगा, सारा सही लगता है लेकिन यहाँ पर थोड़ा एक सिर्फ एक जगह मिस्टेक हुआ था, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। तो राइट आंसर यहाँ पर यहाँ पर ए होगा, 1 और 2 कथन सही है क्योंकि पूछा गया था सिर्फ सही कथन।
यहाँ पर मेंशन भी किया है कि ग्यारहवें मुख्यमंत्री के तौर पर जो राज्य के राज्यपाल हैं द्रौपदी मुर्मू, उन्होंने शपथ दिलाई थी। नेक्स्ट है आपका ट्वेल्थ नंबर, झारखंड विधानसभा चुनाव 2019 से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? चुनाव आयोग के अनुसार 2019 के चुनाव में दो करोड़ सैतालीस लाख मतदाताओं को अपने नेता चुनने का मौका मिला। इस बार के विधानसभा चुनाव में पैंसठ पॉइंट तेईस प्रतिशत मतदान हुआ, जबकि दो साल 2014 में छियासठ पॉइंट तिरपन प्रतिशत वोट पड़े थे। सी है आपका सरयू राय ने राज्य के मुख्यमंत्री रघुवर दास को, जो पिछले बार के मुख्यमंत्री थे, उन्हीं के गढ़ में जमशेदपुर पूर्वी से इस बार 17,833 मतों से पराजित कर इतिहास रचा। और डी है आपका उपयुक्त सभी, मतलब इसमें पूछा गया था कि सही कौन सा कथन नहीं है। तो अगर हम बात करें तो पहला और दूसरा पॉइंट बिल्कुल सही है, लेकिन तीसरा पॉइंट गलत है, क्योंकि यहाँ पर 15,833 मतों से पराजित किया गया था सरयू राय के द्वारा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को, सॉरी मुख्यमंत्री रघुवर दास को, जो पिछली बार मुख्यमंत्री थे। तो इसीलिए यहाँ पर जो सही आंसर होगा आपका सी होगा, क्योंकि स्टेटमेंट सी जो है आपका वो गलत है। यहाँ पर 15,833 मत से पराजित किया गया था। नेक्स्ट है आपका, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन भी आपका दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका थर्टींथ नंबर, इंस्पायर अवार्ड मानक स्कीम के तहत झारखंड से कितने ब्लैंक इनोवेटिव आइडिया का चयन किया गया। केंद्र सरकार के द्वारा एक मुहिम चलाई गई थी जिसमें कि इनोवेटिव आइडिया का चयन करना था। दस हजार एप्लीकेशन गए थे, उसमें से 626 का सिलेक्शन हुआ था। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर ए होगा 626। नेक्स्ट है आपका फोर्टींथ नंबर, सुशासन सूचकांक जीजीआई गुड गवर्नेंस इंडेक्स से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? पहला है आपका सुशासन, सुशासन सूचकांक इंडेक्स में 4.23 अंक के साथ झारखंड को 18वां स्थान प्राप्त हुआ। बी है आपका 22 दिसंबर को अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के अवसर पर सुशासन सूचकांक की शुरुआत की गई। और नेक्स्ट है आपका थर्ड नंबर, बड़े राज्यों में जिन छह राज्यों को स्थान निम्नत रहा है उनका क्रम इस प्रकार है: उड़ीसा, बिहार, गोवा, उत्तर प्रदेश और झारखंड। और राइट जो सॉरी डी है आपका उपयुक्त में से कोई नहीं। तो हमको इसमें से छांटना है कि कौन सा गलत कथन है, हमने इसीलिए यहाँ पर हाईलाइट भी किया है। तो सुशासन सूचकांक जिसे कि 2019 से प्रारंभ किया गया है, उस दिन आपका अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्मदिन था।
और उसी अवसर पर यह सुशासन सूचकांक जारी करने का एक नियम केंद्र सरकार द्वारा लाया गया था। इसमें राज्यों का जो परफॉर्मेंस होता है उसी के आधार पर उनको रैंकिंग देते हैं। और रैंकिंग में सबसे जो पिछड़ा राज्य था बड़े राज्यों को, इस पे तीन राज्यों को, कुछ छोटे राज्य, पहाड़ी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश और कुछ बड़े राज्य, तो झारखंड को बड़े राज्य में सबसे लास्ट पोजीशन मिला था अठारहवां स्थान पर। तो ये पॉइंट वन जो है, स्टेटमेंट वन बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर बी पॉइंट है जो कि आपका बिल्कुल गलत है, क्योंकि यहाँ पर 25 दिसंबर को अटल बिहारी वाजपेयी का जन्मदिन मनाया जाता है और ये जो गुड गवर्नेंस जो लाया गया था इंडेक्स, वो 25 दिसंबर को उन्हीं के जयंती पर लाया गया था। और सी जो बिल्कुल सही आपका, उड़ीसा, बिहार, सबसे नीचे झारखंड है, उसके बाद उत्तर प्रदेश, गोवा, बिहार, उड़ीसा, इस तरह से क्रम है आपका। और डी तो आपका उपयुक्त में से कोई नहीं, तो इसीलिए यहाँ पर गलत स्टेटमेंट पूछा था, तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बी होगा, क्योंकि ये 25 दिसंबर होना चाहिए था। नेक्स्ट है आपका, झारखंड को सोहराय एवं कोहबर कला को जीआई टैग मिलेगा, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? अब जो ये जीआई टैग मिल रहा है दो कला को, उससे संबंधित यहाँ पर कुछ कथन दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा सही है। झारखंड की पहली कला होगी होगी जिसे मिलेगा यह टैग। सेकेंड पॉइंट है आपका, कोहबर और सोहराई कला झारखंड की दो प्रमुख लोक कला है। चित्रकला मानव सभ्यता के विकास को दर्शाता है। और सी है आपका, मूल रूप से, मूल रूप में दोनों चित्रकला में नैसर्गिक रंगों का प्रयोग होता है, जैसे कि आपका मसलन लाल, काला, पीला रंग जो है यूज किया जाता है, सफेद वगैरह, वो पेड़ की छाल एवं मिट्टी से बनाए जाते हैं, इसीलिए सबसे ज्यादा ये फेमस कला है, इसीलिए जीआई टैग भी मिल रहा है। तो इसमें तीनों पॉइंट जो दिए हुए हैं बिल्कुल सही है, ए बी और सी तीनों सही है, तो इसीलिए राइट आंसर आपका डी होगा। ये आज के सेशन का अंतिम प्रश्न था जो हमने कुल पंद्रह प्रश्न डिस्कस किया, ये इसका आंसर था। तो आज के सेशन में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में और भी एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। और साथ ही अगर कोई नया टॉपिक आप डिस्कस करवाना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, और साथ ही इसे लाइक कीजिए, जितने भी ग्रुप है आपके शेयर वहाँ पर जरूर कीजिएगा अपने फेसबुक पेज पर, और जितनी भी जगह है आप वहाँ पर शेयर जरूर कीजिएगा, और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड होने के लिए hi A S point P C लिखे इस नंबर पर मैसेज कीजिए, आपको ऐड कर दिया जाएगा। Thank you everyone.